दोस्तो नमस्कार श्वागत है आपका हमारे सीवजी अश्टलोजी में दोस्तो 19 मई साल की सबसे बड़ी अमबवश्या जेश्ट अमबवश्या इस दिन बना भगवान सनिदेव के आस्तिरवाशे दिब और दूरलब महाश्वशयोग काल सर्फयोग अमरित सिद्योग शर्वार्द सिद्योग शनिकाश शश्योग और साथी साथ कई राजयोग और धनयोग की बज़े से दोस्तो बारा राश्यो में से छे राश्या होंगी करणपती माला माल दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि इस बार की जो 19 मई को जेष्ट आमब अश्या है ये इसले खास है क्योंकि इस दिन भगवान शनिदेव की जैन्ती मनाई जाती है तो सनि जैन्ती की बज़े से इस जेष्ट अवश्या को बहुत ही खास महत दिया गया है इश्वार की अमोश्या पर कई शारे दूलब सुप्षयोग बन रहे हैं और भगवान शन्दे की कृपा भी वरस रही है इश्वार यह 19 मई दिन सुक्रवार को पढ़ रही है जेश्ट अमोश्या दोस्तों 12 राश में से 6 राशवालों की इस दिन किस्मत सूर के समान चमकेग यह राश्या करोरपती बनने वाली हैं यह 6 राशवाली धन से माला माल बनेंगी यू कहें कि स्वेम अब बिधाता भी इन्हें करोरपती बनने से नहीं रोक सकते इन 6 राशवालों को जेश्ट अमोश्या की दिन जी हां दोस्तों आपको बता दे कि भागवान संदेव की कृपा से अब 12 राशव में से 6 राशवालों की किस्मत चमकेगी स्वेम भगवान संदेव इन 6 राशवालों की जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट दूर करने वाले हैं और अब इन 6 राशवालों की जीवन में अपार धन शुक संपत्ति की प्रापती होने वाली है अपार खुश्या ही खुश्या मिलने वाली है, ये शे राशवाले करोपती बनने वाले हैं दोस्तों कौन कौन सी वो 6 राशी खुशनसीब और भागशाली राशियां है जो कि 19 मई जेस्ट अमश्या के दिन करोपती बनने वाली हैं इस वीडियो में हम आपको इन 6 खुशनसीब और भागशाली राशों के बारे में बताने वाले हैं इस वीडियो में हम आपको उन 6 खुशनसीब और भागशाली राशों के बारे में बताएंगे इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरु से लेकर अंतक पूरा देखें वीडियो को बिल्कुल भी मिशना करें और जो लोग शनदेव से सच्चा प्यार करते हैं सच्चा इसने करते हैं वो भक्त इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और कमेंट में लिक दें जैस गया है इस दिन पवित्र रदियों में इशनान कर जब तप और दान आदिधर्म कार किया जाते हैं जेश्ट अवश्या के दिन पित्रों की आत्मा की शांती के लिए पिंड़ दान तरपन और भोजन कराने के लिए बहुत सुब माना गया है इस दिन सन्जन्ती और बठ पूजा करें और बरगत के पेण की पूजा करने का विधान है इस दिन दोस्तों आपको बता दे कि जेश्ट अवश्या की दिन बठ साबित्री और सनी जैन्ती दोनों से इस तिथी का महत्त बढ़ गया है इस अवश्या का धार्मे के दृष्ट रकोर से देखा जा तो खास महत्त है क्योंकि इस दिन पवित्र नदियों में इश्णान करने से साथ जन्मों के पाप और पित्र दोस्ते मुक्ति मिल जाती है अमवश्या तिथी पर ब्रत पूजा करने से पित्रों का पिंड़ दान करने से सुब फलों की प्राप्ति होती है जेश्ट अवश्या का महत तो इशले भी है क्योंकि इस दिन अगर गंगा नदी में इशनान किया जाए तो सोने पे शुहागा और अगर नहीं जा सकते तो अपने घर पर ही गंगा जल डाल कर जरूर नहा लें दोस्तो इस दिन काले तिल का दान जरूर करें सरी से संबंधित जो चीजे हैं जैसे काले तिल काली उड़ाद जरूर दान करें इससे भगवान संदेव की अपार कृपा प्राप्त होती है क्योंकि जेश्ट अमश्या की दिन भगवान संदेव का जन्व हुआ था इसलिए वश्या साल के सबसे बड़ी अमश्या में इसलिए गिंती आती है क्योंकि इस दिन कई सारे दूलब महाश्योग बन रहे हैं इस दिन सरवार सिध्योग शस्योग साती साथ दूलब महाश्योग महालक्ष्मियोग और भी कई सारे दूलब राजयोग और धन्योग का निर्मा अब इनके दिन में आएंगे नैने सवेरे और इनका भाग सात्मी आस्वान पर रहेगा नहीं सताएगी गरीबी बन जाएंगे करोर्पती रातो रात किस्म चमक जाएगी इन राशों का भाग देख कर दुनिया जल उठेगी दुनिया हैरान हो जाएगी क्योंकि भाग्वान स जिन के उपर 19 मई दिन सुक्रवार येश्ट अवर्शा के दिन भगवारने संदेव की अपार कृपा बन रही है और जो करोपती माला माल बनने जा रही है तो आईए बिस्तार से जा लेते हैं कौन-कौन सी राशिया हैं तो दोस्तों इस लिस्ट में सबसे पहला नाम जिस रा बात होगी शुब कारकरम कर सकते हैं धार्विक अनिष्ठानों का कारकरम करेंगे कई महत्पूर छेतरों से लाब होगा प्रतेक छेतरों से आपको बड़ी सफलता प्राप्त होगी लगातार अंदनी बढ़ेगी कुछ ऐसे कार बनेंगे जो काफी समय से अधोरे पड़े थ पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे महत्पूर सफलता मिलेगी कारचेत में चली आ रही परेशानिया दोर होगी इनकम बढ़ेगी लंबे शमेशे पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे जो कार अभीतर का धोरे थे उन्हें पूरा करने का प्रयाश करेंगे महत्पूर सफलत प्राप्त होगी इसमें आपको लंबी अब तक की नोकरी प्राप्त होगी क्यों न हो कि इसमें भगवान सुनदे की कृपा प्राप्त होगी इस ये जो अवश्या है इस बार की जेश्ट अवश्या बहुत ही सुब रहेगी आपके लिए दोस्तों इसमें आप नई ब्यापार की शुरुआत करेंगे ने ब्यापारियों में आपको सबसे आगे रहने का मौका मिलेगा और नई जो मिलने की संभावना है भगवाने सनिदेव की कृपा से धन संपत्ति के मामले में बहुत ही आगे रहेंगे दिन दुगनी राचोगनी तरक्की प्राप्त होगी लगाताराम तो उस कार को पुरा करने का मौका मिलेगा क्यों न हो इसमें आपके द्वारा लिए ने बहुत ही सराहनी रहेंगे निश्य तरफ दिन दुगनी राचोगनी तरक्की प्राप्त होगी भगवान इशंदेव की कृपा से स्वार की अवस्या पर आपको दिन दुगनी बहुत ज़्यादा चमकेगी किसमत इतने ज़्यादा चमकेगी कि दुन्या देखती रहे जाएगी बता दे कि इस बार किया वश्याप के लिए बहुत इस शुब रहेगी भगवान संदे के क्रिपा से आपको विदेश जाने का मौका मिलेगा आगे बढ़ने से पहले दरस्तो आप से रिक्ष्ट की जो लोग सच्चे भगवान संदे के इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी कर दे और इस वीडियो को आप देखने को ज़दा ज़दा शेर जरूर कर दें तो दरस्तों बता दे कन्ये राश्टकों आपके उपर भगवान संदे की अपार कृपा बन इस बार भगवानी संदेव इस जेश्ट अवर्शा के दिन बहुत महरबान रहेंगे मा लक्षमी कृपा बरसेगी भगवान विश्मी के कृपा बरसेगी संतान की प्राप्ति की योग बन रहे हैं और विदेश सिधन के लाब होंगे विदेश सिधन के स्तरोत नजराएंगे कहीं नहीं सकते एक से ज़दा धन के स्तरोत नजराएंगे और इसमें अगर ब्यापार में कोई अजबाना चाहते हैं तो ब्यापार में आप अपना हाथ अजबा सकते हैं बतादे कि इंकम बढ़ेगी साथे जीवन साथी के माध्यम सिधन की प्राप्ती होगी विदेश सिधन का लाब होता हो नजराएगा जोब लगनी की संभावना नजरारी है अगर नोकरी की तलास में है काफी लंबे समय से अगर काफी समय से भटक रहे थे नोकरी को लेकर तो निश्य तर्पे बड़ी जोब लगनी की संभावना है भगवान संदे की कृपाश से निश्य तर्प इश्वार जेश्ट अबश्वा के दिन आपकी नई जोब लग सकती है तो नहीं गुप्त रुप से धनकी प्राप्ती हो शकती है अपार धनकी प्राप्ती हो शकती है ब बिएवर तक अगर कोई कार नहीं बना तो कार बनता हुँआ चला जाएगा दिन दुगनी राज चुगनी तरक्त होगी निश्यत और पर आपके दोर लिये गए-टार काफी सरहनी और जो भी नेड़ा लेंगे जो भी फैसला करेंगे वह फैसला आपके लिए बहुत ज़्यदा मानने होगा यहाण की इसमें आपके दार लिया गए नेड़ा काफ रहनी होगा दोस्तु अगले चौथ ही राषी है धो यहाँ पर बता दें वह यह है मकर राशी मकर राशकत को अब आपकी किस्मा चमकेगी चांद सितारों की तरह सूर के समान चमकाएंगे सनेदेव आपका भाग इस बार जेश्टा वश्या पर माता लक्ष्मी जी आपके भाग को चमका देंगी भागवान विश्मी जी किर्पा बरसेगी बता दे कि जिन निती ना करें वरना नुक्षान हो सकता है और इसमें आप अपनों से यहनि कि अगर कोई तकरार होती है तो थोड़ी से दूरी बना के रखें मित्रों से इसमें थोड़ी से अगर तकरार है तो दूरी बना के रखें क्योंकि इसमें आप अगर देते हैं उधार करजा या उनके किशी बहकावी में कोई भी नेना लेते हैं तो नुक्सान और घाटा आपको जहलना पर सकता है इसलिए आपको शमल के चलने की जरूरत है अगली राशी है दोस्तों बता दे जो पाच्चमी वो है याँ पर कुम्ब राशी कुम्ब राशी रतकों अब आपके किस्म बहुत ज़्यादा चमकेगी इसमें बता दे कि जेश्ट हवाशा के दिन कई महत्मुन कारियों में लाव होगा कुछ ऐसे कार पूरे होंगे जो काफिस में शयधूरे पढ़े थे पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे नई जब लग सकती है नए कारियों में आपको लब्ध कई महत्पूर छेतरों सिलाव होगा और इसमें आपकी आवक बढ़ेगी आई की मामले में काफी लखी रहेंगे दिन दुगनी और राज चोगनी तरक्की करेंगे बता दे कि रातो रात आप इसमें बहुत बड़े आदमी बन सकते हैं इसमें जेश्ट नवर्षा के दिन आ आप पर अधिधिक प्रसंद हो चुके हैं बता दे की सरकारी संगठन शिलाव होगा सरकारी पर योजनाव शिलाभ होगा और तो और अगर कोई कोट के चहरी में मामला चल रहे था तो वो आपके प्रक्ष्मिय आता होना जञे गा कोट के चहरी में आपको अद्धिक लाब होता नजराएगा और कोई ऐसा कार जो काफी समय से नहीं बन पारा था वो कार बनेगा धन संपत्ति के मामले में बहुत लखी रहेंगे ब्यापारियों के लिए काफी खास रहेगा बता दे किसमें मान समान की प्राप्ति होगी किसी महिला मितर से सहयोग की प्राप्ति होगी किसी के द्वारा धनलाप की प्राप्ति होगी किसी बड़े नेड़े की और आप जा सकते हैं प्रतिष्ठा प्राप्त होगी तो दोस्तों इस बार जेश्ट अवर्शेप पर ये छे राशू के किसमा चमक रही है श्वेम विदाता भी इने करोरपती और धन्से माला माल बनने से नहीं रोक शकते हैं तो दोस्तों कमेंट सेक्षिन में लिख देए जय सन्यदेव शाती वीडियो को लाइक करें शेर करें और चनल को सब्सक्राइब करें जो लोग सच्चे भगवान सन्यदेव को लाइक और शेर जरूर कर दीजेगा जय सन्यदेव